हिसार के हांसी में कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ लड़ाई में सब्जी मंडी के व्यापारियों ने भी अपना सहयोग दिया है। व्यापारियों ने हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड के लिए स्वेच्छा से 5,01,000 रुपए का चेक प्रदान किया है। चेक विधायक विनोद बयाना को सब्जी मंडी में बुलाकर प्रदान किया गया। आपको बता दें कि मंडी एसोसिएशन के उप प्रधान धर्मपाल ने अलग से 21,000 रुपए का चेक भी भेंट किया है। एसडीएम जितेंद्र सिंह अहलावत भी इस मौके पर मौजूद रहे। वहीं इस अवसर पर मौजूद विधायक बयाना ने कहा कि कोरोना वायरस को फैलाव रोकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन में हमने जैसा कहा सब्जी मंडी के व्यापारियों ने वैसा कर पूर्ण सहयोग दिया है। और इवन से दुकानें खोलने पर सोशल डिस्टेंसिंग रखने और प्रशासन का सहयोग करने के लिए हर संभव प्रयास किया है। व्यापारियों ने सरकार के हर आदेश को माना है। विधायक ने कहा कि शुरू में यहां बुरा हाल था, उन्होंने एसपी और एसडीएम ने मीटिंग की और व्यापारियों से सहयोग मांगा। व्यापारी हर संभव सहयोग देने को तैयार हो गए। व्यापारियों ने कहा कि वह दुकानें भी बंद करने के लिए तैयार हैं। विधायक ने कहा कि सब्जी मंडी की दुकानें बंद नहीं की जा सकती क्योंकि सब्जियां बुनियादी जरूरत हैं। व्यापारी नई सब्जी मंडी में जाने को भी तैयार हो गए। बयाना ने कहा कि वह सुबह 5 बजे और सुबह 6 बजे भी सब्जी मंडी में आए, पैदल भी आए, साइकिल और गाड़ी पर भी। हर तरह से उन्होंने घूमकर देखा ताकि किसी को पता भी नहीं चल सके कि विधायक हमारे बीच में आए हैं और देख रहे थे। विधायक ने कहा कि अब अपनी तरफ से व्यापारियों ने रिलीफ फंड में 5,01,000 रुपए का चेक देकर सहयोग किया है, जो सराहनीय कदम है। हिसार से संवाददाता विनोद सैनी की रिपोर्ट।
किया गया सर?
ये हमारे सब्जी मंडी एसोसिएशन ने सब ने मिल करके आज हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड में, यानी कि जो डायरेक्ट मुख्यमंत्री जी ने जिसके लिए अनाउंस कर रखा है, उसमें 5,01,000 रुपया एसोसिएशन ने दिया इस रिलीफ फंड में, और 21,000 रुपया अलग से, उसमें तो धर्मपाल जी का सहयोग रहा ही 5-1 में तो, मगर 21,000 रुपया उन्होंने अलग से भी दिया। तो आज इन्होंने मुझे बुला के और एसडीएम साहब को बुलाया और अभी इन्होंने 5,01,000 रुपये का चेक और 21,000 रुपये का चेक हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड में दिया। मैं इनका धन्यवाद करता हूँ।
तो किन शब्दों में धन्यवाद करना चाहिए सर इनका?
मेरे पास शब्द ही नहीं है। आज इस मुश्किल की घड़ी में जो आदमी सब कुछ, जहाँ हम इनको, हमने जब भी कहा आपने इस तरह से चलना है, आपने अल्टरनेट डे पे दुकान खोलनी है, ओड इवन करना है, आपने सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखनी है, इन्होंने हर संभव प्रयास किया कि हम इस बीमारी से हमें मुक्त होना है और हमें सरकार का आदेश मानना है। मैं यहाँ शुरू शुरू में जब आया, जब ये मंडी पूरी तरह से चल रही थी, यहाँ महाशय गौर भी बैठे थे, परचून की दुकानें भी थी, जब बहुत बुरा हाल था। एसडीएम साहब, मैंने और एसपी साहब ने मीटिंग की, तो हमने इनका सहयोग मांगा, तो ये बोले जी हम हर संभव सहयोग देने के लिए तैयार हैं, चाहे हमें दुकानें बंद भी करनी पड़े, मगर दुकानें बंद भी नहीं की जा सकती। सब्जी एक एसेंशियल आइटम में है, ज़रूरी चीज़ों में है।
तो हमने इनको कहा कि आप नई सब्जी मंडी में चले जाइए, ये तो उसके लिए भी तैयार हो। फिर इनकी तरफ से एक सुझाव आया कि अगर हम अल्टरनेट डे पे ओड इवन पे दुकान खोलें, तो हमने कहा चलो एक बार देख लेते हैं प्रैक्टिस करके। तो ओड इवन के बाद इन्होंने जो अपना दिखाया सोशल डिस्टेंसिंग का मामला, मैं समझता हूँ उसमें बहुत कामयाब रहे। मैं यहाँ सुबह 5 बजे भी आया, मैं यहाँ सुबह 6 बजे भी आया, मैं पैदल भी आया, मैं साइकिल पे भी आया, मैं गाड़ी पे भी आया, हर तरह से मैंने घूम के देखा था कि किसी को पता भी ना चले कि विधायक हमारे बीच में आया है और देख रहा है। मगर मैंने इनको पूरा सहयोग देते हुए, हमारे SDM साहब भी बराबर आते रहे, हमारे मार्केट कमेटी के अधिकारी भी, कर्मचारी भी बराबर आते रहे और चेक करते रहे। आज मैं समझता हूं कि आज हमारा इलाका कोरोना से अगर मुक्त है वो सबके सहयोग से, चाहे हम सब्जी मंडी कहें, चाहे हम अनाज मंडी कहें, चाहे हमारी सामाजिक संस्थाएं कहें, चाहे हमारी राजनीतिक दल कहें, मैं समझता हूं कि सबका सहयोग इसमें पूरी तरह से है और सबके सहयोग से आज हम हमारे इलाके में कोरोना से मुक्त हैं। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि ये बीमारी जल्दी हमारे राज्य से और हमारे देश से भागे, इंडिया जीते, कोरोना हारे, यही मेरी प्रार्थना है भगवान से। धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.